एक जंगल में रानू नाम की चिड़िया रहती थी। जंगल में बहुत तेज बारिश हो रही थी और बारिश बहुत दिनों से हो रही थी, जो कि रुकने का नाम नहीं ले रही थी।
रानो
चिड़िया दो दिन से भूखी थी और बारिश तूफान की वजह से वो अनाज इकट्ठा नहीं कर पाई थी।
हे भगवान, ये बारिश रुक जाए तो मैं बाहर जाकर अनाज लेकर आऊँ, पर ये बारिश लगातार हो रही है और रुकने का नाम ही नहीं ले रही। मैं दो दिन से भूखी हूँ, अगर ऐसे ही चलता रहा तो मैं कमज़ोर होके बीमार पड़ जाऊंगी। लगता है अब तो मुझे बारिश में ही बाहर जाके रिस्क लेना पड़ेगा।
रानो चिड़िया बेचारी भूख के मारे बारिश में घर से निकल जाती है।
है।
रानो बेचारी इधर उधर भटकती रहती है, लेकिन उसे अनाज नहीं मिलता। रानो घर की ओर जा रही थी, तभी उसे रास्ते में एक खरगोश दिखाई देता है।
खर
खरगोश बेचारा ठंड से ठिठुर रहा था। वो बिल्कुल अकेला था, उसका परिवार में कोई नहीं था।
रा
रानो से उसका दुख देखा नहीं जाता और वो कहती है,
अरे ये क्या, बेचारा खरगोश का बच्चा ठंड से ठिठुर रहा है, इसे ज्यादा ठंड लग गई तो ये बहुत ज्यादा बीमार पड़ जाएगा।
अरे
अरे नहीं नहीं, मुझे इसकी मदद करनी होगी। मैं इसे अपने साथ अपने घर लेकर जाती हूँ, इसकी देखभाल वहीं पर जाकर करूँगी।
इस
बेचारी रानो चिड़िया भूखी प्यासी खरगोश को अपने घर लेकर जाती है और खरगोश की देखभाल बहुत अच्छे से करती है, उसे गरम-गरम पानी पिलाती है।
और
खरगोश की तबीयत अब बिल्कुल सही हो जाती है और खरगोश एक जादुई परी का रूप ले लेता है।
चिड़िया, मेरे सबसे बुरे वक्त में तूने मेरा साथ दिया, मुझे नई जिंदगी दी। अब मैं कोई खरगोश नहीं, मैं एक जादुई परी हूँ।
एक
श्राप के कारण मैं खरगोश के रूप में बदल गई थी, लेकिन तूने मुझे मुक्ति दिलाई है।
मैं
मैं तुझे इसके बदले में एक तोहफा देना चाहती हूँ। मैं तुझे कुछ बीज दे रही हूँ, तू इन बीजों को कल सुबह खाली जगह पर बो देना और इन बीज से नींबू उग जाएंगे और तू इन नींबू को अच्छे दामों में बेचना।
और
अगली सुबह रानो खाली जगह पर उन बीजों को डाल देती है।
बीज तो मैंने बखेर दिए हैं, लेकिन जैसे उस परी ने कहा था, अगर बिल्कुल वैसा ही हो जाए तो मेरी तो सारी परेशानियां ही दूर हो जाएंगी। अब चलती हूँ, कुछ दिनों बाद आकर देखूंगी कि इन जादुई बीजों पर फूल आता है या नहीं आता है।
कुछ दिनों बाद रानो चिड़िया अपने खेतों पर वापस आकर देखती है।
अरे ये क्या, इन बीजों पर तो सही में पौधे आ गए हैं। इसका मतलब उस परी ने बिल्कुल सच कहा था। अब मेरी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। अब मैं इन नींबू को बेचकर अपना एक अच्छा सा घर बनाऊंगी और सभी लाचार बेसहारा पक्षियों को भी मदद करूंगी। मुझे पूरा विश्वास है, बस दो चार दिन में इन पौधों पर अच्छे नींबू आ जाएंगे। फिर मैं उन सभी नींबू को अच्छे दामों पर बेचूंगी और मुझे पानी का भी खास ख्याल रखना होगा। अब मैं चलती हूँ, तीन दिन में वापस आऊंगी।
तीन
उसके बाद रानो चिड़िया घर आ जाती है।
लेकिन उसी रात को बहुत तेज बारिश हो जाती है।
जिसकी वजह से पूरे खेत को अच्छा पानी भी मिल जाता है। अरे वाह, आज तो बारिश भी हो गई। मैं तो पौधों को पानी देने का ही सोच रही थी और भगवान ने बारिश करा दी। ये तो बहुत ही अच्छा हो गया। भगवान आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब मेरे पौधे अच्छे से उग जाएंगे। तीन दिन बाद रानो वापस से अपने खेत पर जाकर देखती है। अरे वाह, उस परी की बात तो सच हो गई। इन पौधों पर कितने अच्छे अच्छे नींबू आए हुए हैं। ये तो कमाल ही हो गया। अब मैं इनको एक टोकरी में भर लेती हूँ और बाजार में अच्छे दामों पर बेचूंगी। आज के समय भी नींबू की बहुत मांग है और बहुत महंगे भी हो रहे हैं। मैं बहुत अच्छे पैसे कमाऊंगी और बड़ा सा घर लूंगी। अब मेरे पास भी एक अच्छा घर होगा। फिर रानो चिड़िया बाजार में नींबू की बिक्री शुरू कर देती है और उसके पास दूर दूर से ग्राहक आने लगते हैं। इन नींबू को बेचकर वो बहुत सारे पैसे कमाती है और अपने लिए एक अच्छा सा घर ले लेती है। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना।